अस्सलाम वालेकुम। तो आज का ब्लॉग मैंने शुरू किया है दोपहर से। तो दोपहर का मेरा सारा काम हो गया है। ये देखो बर्तन मैंने धो के रखे हैं सूखने के लिए। ये बार बार बर्तन निकालता है तो मेरे काम को बढ़ाता है। तो ये देखिए सारा सारा आज आज मौसम भी बहुत अच्छा है, धूप निकली है। बर्फ़ के बाद आज धूप निकली है। ये देखिए कितनी धूप निकली है आज, दिख रहा है। कार के साइड देखिए, वो देखिए उस साइड कितनी धूप निकल रही है। आज मौसम इतना ठंडा नहीं है और बर्फ़ भी जितना था ना, जितना सोचा था उतनी नहीं पड़ी, जो मतलब कि इस मौसम में जितनी पड़ती है उतनी तो नहीं पड़ी, पर ना से बेहतर कुछ तो पड़ी गई, कुछ तो पड़ी गई। तो आगे वो कहते हैं इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, हाँ तीन चार दिन और भी मौसम ख़राब रहेगा। तो मैंने सब्ज़ी लाई थी, वो भी मैंने सेट करके रख दिया। तो ये देखिए सब्जियां लाई थी, वो मैंने सेट करके इसे इस तरह ट्रे में रखा है, क्योंकि पता क्या है इस वक्त ना फ्रिज में रख दो ना तो उसमें कोरा लग जाता है, मतलब बर्फ़ जम जाता है पूरा, फिर वो सब्ज़ी ना ऐसे पिलपिली जैसी हो जाती है। तो इस वजह से मैं फ्रिज में इस वक्त सब्जियां नहीं रखती हूँ, बाहर ही रखती हूँ, इस तरीके से हवा लगती रहे पर सब्ज़ी में ना जमे बर्फ़। तो आज मैं खाने में बनाऊँगी ये गोभी और आलू, तो इसी तरीके से बनाऊँगी, कोई मुश्किल तरीके से नहीं बनाऊँगी, इसी तरीके से बनाऊँगी। तो अब बस काम सारा हो गया है, तो अब मैं जा रही हूँ पहले सब्ज़ी की सब्ज़ी काटूंगी, फिर मैं बनाऊंगी। और देखो इतनी सर्दी है, मेरा मैं खुद का काम नहीं हो पा रहा हैंड वर्क का, कोशिश करूँगी बस आठ दस दिन ये और नहीं, ये चिले कलान होता है चालीस दिन का, तो कितने दिन निकल गया, आज हो गया आज पंद्रह सोलह सोलह सतारह हो गई, आज सतारह तारीख हो गई, तो थोड़े दिन और रह गए, दस बारह दिन और रह गए, उसके बाद मैं हैंड वर्क का काम शुरू करूँगी। और उसको लेकर आती हूँ, देखो क्या कर रहे हैं, देखो ये करता है, ये देखिए ये करता है, मुझे अब दोबारा धोना पड़ेगा, ये नहीं मानता है, ये नहीं मानता है। छोटे बच्चों के साथ काम करना बहुत मुश्किल है। देखा ले लो तो रोना शुरू, चलो किचन बंद करना है मेरे को, चलो। तो ये देखो किस तरीके से रो रहा है, जिससे मार पड़ी है, इसको मारनी पड़ी है, इसकी शरारतों पे इसको डांट पड़ती है। बस अब आ गया है ना, बस वो तकिए जो लगे ना सेट होके, अब उनको गिराएगा, आप अभी देखना। ये यही कुछ करता है बस सारा दिन। सो जा थोड़ी देर के लिए, है ना, किस तरह करेगा, इसको सर्दी भी नहीं लगती है। तो देखिए मुनीब साहब को मैंने अच्छे से सुला दिया है, अब मैं पी रही हूँ चाय। इसके बाद चाय पीने के बाद मैं वो सब्ज़ी बनाऊंगी, साथ में मटर है। इसके बाद जब भी मैं सारा काम कर लेती हूँ एक कप चाय ज़रूर पीती हूँ, सर्दियों में तो ख़ास कर ज़रूर पीती हूँ, गर्मियों में पीऊँ ना पीऊँ, सर्दियों में तो ज़रूरी होता है चाय पीना। तो उसके बाद मैं जाऊँगी सब्ज़ी की सब्ज़ी काटूँगी, उसके बाद खाना बनाऊँगी। तो ये देखिए मैंने ना आलू गोभी काट के तैयारी कर ली है, और जो यहाँ से मैं तेल को काट रही हूँ ताकि ना ये थोड़ा निकालूँ ना, ये खोलूँ, जल्दी से धुआँ निकल जाएगा। मैंने आगे खिड़की खोल दी। तो ये ना दही है, इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी क्योंकि आज मैं ना आलू गोभी ना दही में बना रही हूँ, दही वाले आलू गोभी। तो तेल इसीलिए काट रहे हैं क्योंकि आलू और गोभी को दोनों को मुझे फ्राई करना है। तो इसका तो मैं शॉर्ट वीडियो डालूँगी, आप ज़रूर देखना। तो दही को पहले मैं ग्राइंड कर लूँगी, ग्राइंड करने से ये होता है दही फटता नहीं है, इसमें अगर मसाले डाल के अगर हम तो नहीं फटता तो इसलिए मैं दही को ग्राइंड कर लूँगी। तो तैयारी तकरीबन सारी हो गई है। इधर से मैं ये अदरक और लहसुन को भी छोटा छोटा काटूँगी। अभी छील के धो के रखा है तो बस जब सब्ज़ी बन जाएगी फिर मैं इसको आपको फाइनल लुक दिखाऊँगी, ठीक है? तो ये देखिए दही वाले ना आलू और गोभी बन के तैयार है, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो आप ज़रूर ट्राई करना। ये देखिए आलू वगैरह अच्छे से हो गया ये देखिए। पहले इसको फ्राई किया जाता है, उसके बाद इसको क्या ये देखिए बहुत अच्छे बने। अब हम जा रहे हैं खाना खाने खाना खाने के बाद मैं मिलूँगी आपको चाय के टाइम। तो ये देखिए अभी महनूर ने कितना सारी मैगी बनाई है रात के वक्त।
ज़ोर से भरा हुआ है।
है मनू इधर दीजिए दिखाओ। मैंने पानी ज़्यादा नहीं कर दी है।
छोड़ो ना।
ये सूपी नूडल्स हैं लो जी।
तो टेस्ट करते हैं। <laughs> अच्छा उसको खिलाओ पहले उसी को खिलाओ। उसने खाना।
रहने दो ले जाओ मैं खिला दूँगा उसको।
तो muneeb रोने लगे कि पहले सबसे पहले उनको दिया जाए। तो
गरम है ना अभी बाबा।
उस्मान टेस्ट करके बताओ अभी तो वैसे है बहुत।
मेरे खून पसीने की मेहनत मुझे भी चखने दो।
अच्छा इतने में ही खून पसीने की मेहनत होगी।
मेरे पैर को लग गई इसलिए बोल रहा हूँ।
<laughs> तो ये देखिए महनूर ने ना ड्राइंग की है। ये देखिए ये है। ये शौक है उसका एक उसने ये बनाया है। अपलोड तो उसने मेरे ख्याल से किया है। देखिए एक ये बनाया है। ये भी मुझे अच्छा लगा। ड्राइंग अच्छा करती है यहाँ से प्रैक्टिस करके फिर वो आगे। जब भी खाली टाइम होता है ना वो फिर वो ड्राइंग ही करना पसंद करती है। तो वो ड्राइंग करेगी तो muneeb कैसे पीछे रह सकता है। तो ये देखिए वो उसको तंग करता है ना फिर वो उसको चौक देती है। फिर ये होती है muneeb की ड्राइंग। ये देखिए ये ड्राइंग वो करता है। जि, जितनी देर अगर वो करती रहेगी ना ड्राइंग करेगी उतनी देर ये ना चौक लेके ना वो मजबूर हो जाती है देना क्योंकि उसको फिर करने नहीं देता है। तो मजबूरन उसको चौक देना पड़ता है। तो फिर वो भी ड्राइंग करके ना बहुत खुश होता है कि अगर ये मेरे को दिखा रही है ना महनूर कि मम्मा ये मैंने किया है तो वो भी मेरे को ऊ ऊ करता है कि वो देखो मैंने भी किया है। तो अब मैं साफ़ करूँगी सारा क्योंकि अभी तो मैं सोए हैं उठेंगे तो अपनी ड्राइंग फिर से देखेंगे साफ साफ चीज़ देख लेगा किसी न किसी चीज़ से फिर लिखना शुरू कर देगा। शुक्र मनाओ अब दीवारों पर लिखना उसने बंद किया। वो देखिए वो ना कैसे दीवारों पे गंद मचाया कि इतना भी करता है। मैं कहती हूँ चलो वो तो फिर भी साफ़ हो जाएगा। तो अभी मैं कमरा साफ़ करके फिर आपसे मिलती हूँ।
तो ये देखिए आज ना दोपहर के खाने में मैंने ना घुगनी बनाई है। ये कितनी अच्छी बनी है। शाम का खाना बनाना है आज मेरा दिल किया यही बनाने का। सिंपल है, कोई मसाले नहीं डलता है। तो इसकी मैंने शॉर्ट वीडियो डाली है। इसके साथ ना वो नहीं होते मुरमुरे, वो मिक्स करे खाओ, ये और भी टेस्टी लगती है। मैं तो चावल के साथ खाऊँगी। तो ये भी हो गया और घर का मेरा जितना काम था वो भी हो गया है। अभी मैं दिखाती हूँ, सारा काम हो गया। तो ये देखिए, अभी मेरा काम अभी हो के हटा है। बस अभी थोड़ा कितने दस मिनट हुए हैं, उतनी देर में ये भी जनाब उठ गए। इनको बस जैसे पता चल गया माँ वेली हो, ये भी मैंने सारा साफ़ कर दिया है। अभी साफ़ दिख रहा है, आगे का पता नहीं। क्या हुआ बस? तो बस आज का ब्लॉग इतना ही था। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मुन्नू, मिलते हैं कल के ब्लॉग में। खुदा हाफिज़।